Friends, welcome to our YouTube channel your BSc guide. आज के इस वीडियो में हम BSc second semester mathematics के जो हमारा unit 7 है जो कि geometry के अंदर आता है, उसमें जो चैप्टर है sphere, कोन एंड सिलेंडर, उसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को आंसर्स को डिस्कस करेंगे। मैंने मैथ्स में unit number 1 matrices, unit number 2 eigen values and eigen vector complex function और unit number 3 differential equation and differential equation reducible to exact form और इसके syllabus, most important unit, chapter, topic already channel पे अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे जाइए, BSc second semester mathematics की प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां से जा कर के सारी वीडियोस को देख सकते हैं। मैंने बहुत अच्छे से समझाया भी हुआ है, साथ ही साथ मैं सारे unit के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी दी हूँ और मैंने आप लोगों से कहा था कि उसके आंसर्स भी प्रोवाइड करूँगी, तो मैंने अभी तक unit 3 तक के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर्स को प्रोवाइड किया है। और जैसे कि मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं आप लोगों को एग्ज़ाम के पहले सब कुछ करा दूंगी, तो आप लोग को टेंशन नहीं लेनी है। कुछ दिनों से मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, आवाज़ देख रहे होंगे आप लोग मेरी बहुत ज़्यादा ख़राब है। एक्चुअली मैं घर पे हूँ भी नहीं, मैं बाहर हूँ, बाहर वीडियो शूट कर रही हूँ। लेकिन आप लोगों को बार बार कमेंट आ रहा था मैम जल्दी करा दीजिए, जल्दी करा दीजिए, तो बस मैं आप लोगों के लिए ही करा रही हूँ। तो बस आप लोग ट्रस्ट रखिए, थोड़ा सा जल्दी से जल्दी हो जाएगा, ठीक। तो मैं आज आप लोगों के लिए sphere लेके आई हूँ, ठीक। पहले हम लोग जो unit 7 के अंदर 3 चैप्टर आते थे ना, मैंने आप लोगों को बताया हुआ, इसीलिए मैं कह रही हूँ आप सिलेबस ज़रूर देख लीजिएगा और साथ ही साथ most important unit chapter topic भी देख लीजिएगा। unit 7 के अंदर 3 चैप्टर है, sphere, कोन एंड सिलेंडर है। sphere आज मैं आप लोगों को पूरा इसका पूरा डिस्कस करूंगी, बेसिक कॉन्सेप्ट भी बताऊंगी, साथ ही साथ जितने कॉन्सेप्ट इसमें यूज़ होने वाले हैं सब अच्छे से पढ़ाऊंगी और इसके जितने भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ना मेरे पास रखे भी हुए हैं, तो मैं लिख भी ली हूँ एक टाइम पे कि आप लोगों को वो सब दिखा सकूँ और उसके सारे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के सॉल्यूशन दे सकूँ। ये सारे मैंने आप लोगों को बताए हुए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, मैं आप लोगों को सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ाऊँगी जो कि यूज़ होने वाले हैं। तो आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा और जैसे कि मैं बोलती हूँ कि कॉपी पेन लेके बैठिएगा, मतलब कॉपी पेन लेके ही बैठिएगा, क्योंकि मैथ्स में क्या होता है प्रैक्टिस ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, ठीक। इसमें रट नहीं सकते हैं, इसमें डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं कुछ भी, ठीक। तो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आता है sphere से स्टार्ट करते हैं। sphere की डिफिनीशन कभी पूछी भी जाती है, कभी नहीं भी पूछी जाती है। तो sphere होता क्या है? आप लोगों ने फुटबॉल देखा होगा ना, अगर हम लोग फुटबॉल को एक तरह से देखें तो वो एक sphere ही है, ठीक। तो अगर जनरली फॉर्म में हम कहा जाए कि sphere क्या होता है, उसको कॉपी में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, जब कोई हम सर्कल को रोटेट कर देते हैं उसके डायमीटर के अलोंग, वही हमारा sphere कहलाता है, ठीक। तो सबसे पहले sphere की डिफिनीशन लिखेंगे आप लोग। ये मत सोचिए कि डिफिनीशन इम्पॉर्टेंट नहीं होती है, कभी कभी पूछ भी लिया करता है, ठीक। तो सबसे पहले लिखेंगे sphere में the surface generated by a circle when it rotates about its any diameter is called sphere. देखिए, ऐसा सरफेस जो कि सर्कल को रोटेट करने से मिले, जब उसके डायमीटर के अलोंग उसको रोटेट किया जाए सर्कल को, उसी को कहते हैं sphere कहते हैं, ठीक। देखिए इसको पहले समझा देती हूँ। ये हमारे पास सर्कल है, ठीक, इसका कुछ ना कुछ डायमीटर होगा, पूरा डायमीटर है, और ये क्या है, सेंटर है। सेंटर, ये जो sphere होता है ये 3D figure होता है, इसीलिए जो इसका सेंटर होगा हम ले लेते अल्फा बीटा गामा ले लेते, और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस रेडियस कहलाती है। और ये एक कोई पॉइंट ले लेते हैं, ठीक, पॉइंट के भी कुछ कोऑर्डिनेट्स होंगे, 3D में है तो मान लेते हैं एक्स वाई और जेड होंगे, ठीक। आप इसके बाद जितने भी मैं टॉपिक बता रही हूँ उसको एकदम ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है, यही सारे कॉन्सेप्ट यूज़ भी होने वाले हैं। sphere आप लोगों को समझ में आया ना। और स्टूडेंट बोलते हैं कि मैथ्स को आप 2 बार रिपीट कर दीजिए, तो मैं कोशिश करूँगी, क्योंकि इतना लेंदी वीडियो मैं आप लोगों के लिए नहीं बनाती हूँ, कि मैं इतना चाहती हूँ कि आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और आप लोग कम से कम, बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएंगे ना तो बच्चे बोर भी हो जाते हैं कि पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे। तो इसीलिए मैं चाहती हूँ कि आप लोग मैथ्स को एंजॉय करते हुए पढ़ें, क्योंकि मैथ्स रटने वाली चीज़ नहीं है, बहुत ही अच्छी चीज़ है जिसका हम प्रैक्टिस बार बार करेंगे ना तो वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी हमारी, ठीक।
तो समझिए sphere क्या है। The surface generated by a circle when it rotates about it axis about any diameter is called a sphere. जब कोई सर्कल को हम लोग उसके डायमीटर के अलोंग उसको रोटेट करते हैं तो वो हमारा sphere कहलाता है। अब इसमें दो चीज़ आती है, हम कैसे उस sphere का इक्वेशन निकालेंगे और क्या होता है जनरल फॉर्म ऑफ sphere, इसको भी देखेंगे क्योंकि इसका भी बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इक्वेशन, काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, इक्वेशन ऑफ sphere. हम sphere की इक्वेशन कैसे निकालेंगे? जब सेंटर और रेडियस दिया होगा, जब हमें सेंटर और रेडियस दिया होगा तो हमें sphere की इक्वेशन निकालनी है। तो लिखेंगे when centre and radius given, जब हमारे पास सेंटर और रेडियस दिया होगा तब उसका क्या फॉर्मूला होगा sphere की रेडियस निकालने के लिए। तो हमने बता दिया है कि जो अल्फ़ा बीटा गामा है वो सेंटर है और आर जो है ये हमारा रेडियस है। तो देखते हैं इसका फॉर्मूला होगा x minus alpha का whole square plus y minus beta का whole square plus z minus gamma का whole square is equal to r square, जिसमें जो सेंटर है वो हमारा अल्फ़ा बीटा गामा है और जो रेडियस है हमारा वो आर है। ठीक, कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते थे रेडियस को, जो कि हमारा आर है। ठीक, तो इसका फॉर्मूला होगा x minus alpha का whole square plus y minus beta का whole square plus z minus gamma का whole square is equal to r square. आप लोग कॉपी पेन ज़रूर लेके बैठिए और साथ ही साथ नोट डाउन भी करते हुए चलिए। मैं आप लोगों के लिए कितनी मेहनत कर रही हूँ ना, तो आप लोग भी अपनी स्टडी को सीरियस ले लीजिए। एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ है। मैं बाहर होके भी आप लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ, शूट कर रही हूँ। मैं बाहर आई थी अपनी तबीयत का इलाज करवाने के लिए, और लेकिन आप लोगों के बार बार कमेंट आ रहे थे कि मैम आगे के क्वेश्चंस करा दीजिए, तो मैं फिर भी आप लोगों के लिए किसी तरह मैनेज करके करा रही हूँ। तो बस आप लोगों का ही सपोर्ट चाहिए मुझे, और कुछ नहीं चाहिए मुझे। ठीक, तो इसमें एक पॉइंट और लिखेंगे जिसका यूज़ होता है। इसमें लिखेंगे नोट करके, The centre is shift to origin. अगर जो सेंटर है, हमने sphere का सेंटर मान लिया, वो ओरिजिन पे शिफ्ट हो जाए, मतलब 0, 0, 0 हो जाए, ओरिजिन हो जाए, then the equation of sphere, तब sphere का इक्वेशन क्या होगा? The centre is shift to origin, then the equation of sphere becomes x square plus y square plus z square is equal to r square. ये हमारा हो जाएगा जब हमारा अल्फ़ा बीटा गामा सब 0 0 0 हो जाएगा, तब हमारा जो इक्वेशन बनेगा sphere का वो ये बनेगा x square plus y square plus z square is equal to r square. अब जो हम लोग टॉपिक देखने जा रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाला है। तो इसमें नेक्स्ट टॉपिक है general form of sphere. General form of sphere, sphere का जनरल फॉर्म क्या होगा? देखिए मैं आप लोगों को जितना यूज़ होने वाले कॉन्सेप्ट है उसको बता देती हूँ, क्योंकि सारे क्वेश्चन में वही यूज़ होने वाले हैं। आप लोगों के पास टाइम भी बहुत कम है, तो आप लोग उतना ही पढ़िए जितना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। मैंने आप लोगों को बताया भी हुआ है मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर, unit कौन से है, टॉपिक कौन से है। आप लोग उतना पढ़ लेंगे तो एग्ज़ाम में मैं गारंटी लेती हूँ कि आप लोग अच्छे मार्क्स स्कोर करेंगे। बाकी तो मैं आप लोगों को सारे unit बहुत अच्छे से समझा समझा के उसके क्वेश्चंस भी करा रही हूँ ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और आप लोग देखिएगा कि क्वेश्चन जो ज़्यादातर होंगे ना रिपीट ही होते हैं और मैच ही करते हैं, अलग अलग तरह वही क्वेश्चन पूछा जाएगा लेकिन अलग मेथड से भी पूछा जाता है। इसीलिए मैं आप लोगों को क्वेश्चन भी अच्छे से समझाती हूँ, उसका मेथड भी समझाती हूँ, सारे कॉन्सेप्ट समझाती हूँ ताकि आप लोगों को अलग भी क्वेश्चन आ जाए ना तो आप लोग कर सके। ऐसा नहीं हो कि बस ऊपर मैंने बता दिया कि यही ये क्वेश्चन पढ़ना है तो यही यही पढ़ना है, ये थोड़ी ना होता है। मैथ्स में क्या होता है कि घुमा के क्वेश्चन ज़रूर पूछ लिया करता है। ठीक, अब देखते हैं general form of a sphere. Sphere का जनरल फॉर्म क्या होगा? X square plus y square plus z square plus 2 ux plus 2 vy plus 2 wz plus d is equal to 0। इसी को कहते हैं हम General form of a sphere, इसी को कहते हैं हम general form of a sphere. अब जैसे कि हमारे पास कोई इक्वेशन दिया गया है तो उसको हमें मतलब पहले तो इक्वेशन दिया रहेगा, फिर उसे हमें जनरल फॉर्म में कन्वर्ट करना रहेगा, फिर जा कर के हम वहाँ से वैल्यूज़ निकाल सकते हैं। तो ये जो general form of a sphere का यूज़ ज़्यादातर sphere का सेंटर निकालने के लिए और sphere का रेडियस निकालने के लिए यूज़ होता है। ठीक, तो देखते हैं, तो लिखेंगे if given equation is, अगर हमारे पास कोई इक्वेशन दी है, क्या दी है, x square plus y square plus z square minus 2 alpha x minus 2 beta y, ठीक, minus 2 gamma z plus d is equal to 0। हमारे पास कोई गिवन इक्वेशन ये दी है, इससे हमें सेंटर और रेडियस निकालना है। ठीक, तो ये हमारे पास general form of a sphere है। तो हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को जो गिवन इक्वेशन है जनरल फॉर्म ऑफ इक्वेशन से कंपेयर करेंगे। तो लिखेंगे then compare both equation for finding center and radius of sphere. इस दो इक्वेशन को हम लोग कंपेयर करेंगे किस लिए, जब हमें सेंटर और रेडियस चाहिए होगा sphere के लिए। तो जब हम इसको कंपेयर करेंगे, देखो x square y square z square यहाँ पर भी एज it is है। अब इधर देखना -2 अल्फा एक्स किसके इक्वल है, ये 2ux के। तो हम ये कह सकते हैं जो 2u है, x का कोफिशिएंट क्या है, 2u है। यहाँ पर x का कोफिशिएंट किसके इक्वल है, -2 अल्फा के इक्वल है। तो हम यहाँ से u की वैल्यू निकालेंगे, 2 से 2 कैंसिल आउट हो जाएगा, u की वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस अल्फा। और हमें अल्फा की वैल्यू चाहिए, हमें सेंटर चाहिए ना, अल्फा बीटा गामा सेंटर होता है ना, तो सेंटर चाहिए होगा, तो ये माइनस u हो जाएगा, ये अल्फा हो जाएगा, ठीक, सेंटर के लिए। और इधर से अब इसको कंपेयर करते हैं, ये 2vy है, ये -2 बीटा है, तो ये हो जाएगा 2v is equal to -2 beta. यहाँ से बीटा की वैल्यू निकालेंगे तो -v is equal to beta आ जाएगा। ठीक, तो अल्फा बीटा गामा निकालना है। अब गामा के लिए 2w is equal to -2 gamma और w is equal to 2 से 2 कैंसिल आउट हो जाएगा, ये माइनस गामा हो जाएगा, गामा की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस w हो जाएगा। ठीक, तो ये हो गया अल्फा बीटा गामा।
ठीक, अब देखो, अब अभी भी ये सेंटर पूरे तरीके से नहीं निकला है। अब जो होगा तो लिखेंगे, देखो माइनस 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 में है ना, तो जो सेंटर होता है उसमें भी माइनस लगा देते हैं। ये नहीं कि ये वाला माइनस ही लगाएंगे, उसमें अलग से माइनस लगता है। तो लिखेंगे so the centre of sphere, जब सेंटर ऑफ sphere निकालेंगे तो जो कि होता है अल्फा बीटा गामा, मतलब माइनस ऑफ, ये इसमें माइनस लगा देते हैं, माइनस अल्फा हो जाएगा, माइनस बीटा हो जाएगा, माइनस गामा हो जाएगा। ठीक, माइनस अल्फा की मतलब यहाँ पर वैल्यू क्या आई है, अल्फा की वैल्यू क्या आई है, इसमें खुद ही से माइनस लगा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा माइनस, और माइनस you है ये हो जाएगा, और साथ में क्या है हमारे पास माइनस है और माइनस का v है, और जब मैं क्वेश्चन कराऊंगी ना और समझ में आएगा, माइनस है और माइनस का w है, तो ऐसे ही हमारा सेंटर निकल जाएगा। अब हम रेडियस देखते हैं, लिखेंगे रेडियस ऑफ sphere is, हमें रेडियस ऑफ the sphere निकालना है जो कि हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं। वो क्या होता है, अंडर रूट में यू का स्क्वायर प्लस we का स्क्वायर प्लस डब्ल्यू का स्क्वायर माइनस डी होता है। अब डी क्या होता है, यू वी डब्ल्यू तो मैंने बता दिया, इस तरह निकाल करके इसका स्क्वायर कर देंगे आ जाएगा। अब डी क्या होता है, जो इक्वेशन में ये जो हमारा लास्ट टर्म होता है ना, ये कांस्टेंट वाला टर्म जिसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं जुड़ा होता है, वही हमारा डी कहलाता है। तो ये हो गया रेडियस की sphere, रेडियस ऑफ sphere का फॉर्मूला। अब मैं आप लोगों को कुछ जितने कॉन्सेप्ट यूज़ होने वाले थे फिलहाल तो मैंने सारे कराए दिए हैं। अब क्वेश्चंस स्टार्ट करते हैं। अब मैं आप लोगों को क्वेश्चंस दिखाती हूँ, तो देखते हैं आगे। तो ये देखिए मैंने आप लोगों को कराया हुआ है मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है, find the equation of the sphere whose center is 1, 2, 1 and radius is under root 6। इसमें सेंटर भी दिया गया है, रेडियस भी दिया गया है। हमें क्या निकालना, इक्वेशन ऑफ the sphere. यही तो मैंने आप लोगों को बताया ना कि कैसे निकालते हैं। तो आंसर नंबर 1 डालेंगे। देखिए मैंने आप लोगों को बताया था जब सेंटर दिया हो और रेडियस दिया हो तब इक्वेशन जो होती है sphere की इस तरीके से निकालती है। X alpha beta gamma centre होते हैं और रेडियस जो होता है आर होता है, और इक्वेशन होती है x minus alpha का whole square plus y minus beta का whole square plus z minus gamma का whole square is equal to r square. तो इसका आंसर देखते हैं।
तो हमारे पास सेंटर पहले लिख लेते हैं। सेंटर क्या दिया गया है, 1, 2, 1 दिया गया है और रेडियस क्या दिया गया है, ये है √6। अब जो इक्वेशन ऑफ sphere होती है तो लिखेंगे equation of sphere when centre 1, 2, 1 and radius √6, तब क्या होती है, x minus alpha का whole square plus y minus beta का whole square plus z minus gamma का whole square is equal to r square, ये होती है। अब हम देखेंगे कि यहाँ पर जो सेंटर है ये अल्फ़ा है, ये बीटा है, ये गामा है, मतलब अल्फ़ा की वैल्यू 1 है, बीटा की वैल्यू 2 है, गामा की वैल्यू 1 है, तो बस इसमें पुट कर देंगे, ठीक। और रेडियस हमारा √6 है, तो हो जाएगा x minus 1 का whole square plus y minus 2 का whole square plus z minus 1 का whole square is equal to √6 का होल स्क्वायर। इतना निकल आया, लेकिन सिर्फ इतना ही हमें नहीं सॉल्व करना है, इसको हमें पूरा सॉल्व करना है। यहाँ पर a minus B का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लगाना है, a square plus b square minus 2ab होता है ना, आइडेंटिटी लगाना है। तो ये हो जाएगा x का स्क्वायर प्लस b होता है, फिर माइनस 2ab होता है, 2x into 1 हो जाता है, फिर y का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर 4 हो जाएगा, फिर माइनस 4y, ऐसे ही z का square plus 1 minus 2z is equal to √6 का होल स्क्वायर करेंगे, ये 6 हो जाएगा, ठीक। उसको सॉल्व करना है। अब हमें x वाला टर्म, y वाला टर्म, z वाला टर्म एक साइड कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा x square plus y square plus z square. अब जितने भी x के साथ वेरिएबल है, y के साथ कौन वो है कोफिशिएंट जिसका है और इसके साथ है, तो इसको एक साइड कर लेते हैं। ये हो जाएगा -2x minus 4y minus 2z। और ये जो कांस्टेंट है +1 और +4 और ये +1 है, ये सब इधर चला जाएगा तो ये 6 हो जाएगा, 4 5 6 हो जाएगा, -6 हो जाएगा, मतलब ये पूरा टर्म 0 हो गया। मतलब x square plus y square plus z square minus 2x minus 4y minus 2z is equal to 0। यही हमारा इक्वेशन ऑफ sphere कहलाएगा। तो लिखेंगे this is required equation of sphere, ठीक। तो ये आंसर नंबर 1 भी हो गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 में क्या कह रहे हैं, find out the radius and centre of the following sphere. अभी इसमें भी हमें सेंटर निकालना है और रेडियस निकालना है, जबकि इसमें जो है जनरल फॉर्म में नहीं दिया गया है। तो पहले इस इक्वेशन को जनरल फॉर्म में बनाएंगे, फिर इसका जा कर के सेंटर और इस वो निकालेंगे, रेडियस निकालेंगे। तो इक्वेशन है 3x square y square z square minus 2x minus 3y plus 4z plus 22 is equal to 0। और हमने जो जनरल फॉर्म पढ़ा है इक्वेशन का, वो क्या पढ़ा है कि मतलब जो एफ कोफिशिएंट होता है x का 1 होता है, y का 1 होना चाहिए, z का भी 1 होना चाहिए, लेकिन इसमें कुछ और ही दिया है। तो लिखते हैं, आप लोग भी मेरे साथ लिखते हुए चलिए, तभी आप लोगों को समझ में आएगा। इक्वेशन गिवन इक्वेशन है x square plus y square plus z square minus 2x minus 3y plus 4z plus 22 is equal to 0। पहले हमें इसे जनरल फॉर्म में बनाना है। जनरल फॉर्म में बनाने के लिए देखिए इसको जो 3 है इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा 3x square 3y square 3z square minus 2x minus 3y plus 4z plus 22 is equal to 0। हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। अभी भी ये जनरल फॉर्म में नहीं है, तो लिखेंगे इसमें कंपेयर करना है, compare general form of equation of sphere से हम इसे कंपेयर करेंगे, जो कि होता है x square plus y square plus z square plus 2ux plus 2vy plus 2wz plus d is equal to 0। यह सब चीज़ देख लेंगे, ठीक। इसमें क्या हो गया, यही हो गया जनरल फॉर्म। अब इससे कंपेयर करेंगे, इसका कोफिशिएंट 1 होना चाहिए, इसका कोफिशिएंट 1 होना चाहिए, इसका कोफिशिएंट 1 होना चाहिए। तो इन सबको कोफिशिएंट 1 बनाने के लिए तो यहाँ पर भी डिवाइड में आ जाएगा ये, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, गिवन इक्वेशन का लिख रहे हैं इसका, x square plus y square plus z square. ये जब इसमें जब कोफिशिएंट यहाँ कटाएंगे तो ये डिवाइड में चला जाएगा, तो ये minus 2y 3x minus 3 by 3y plus 4 by 3z plus 22 divided by 3 is equal to 0। कुछ इससे मैच कर रहा है कि नहीं। अब हमें इस फॉर्म में सॉल्व करने के लिए ये जो 3 है इसको यहाँ से भी हटाना है। जब यहाँ से हटाएंगे डिवाइड में है तो इधर चला जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो ये 0 इंटू 3 हो जाएगा तो 0 हो जाएगा। मतलब देखिए -3y plus 4z plus 22 is equal to, ये जो 3 है ये हो जाएगा 0 इंटू पूरा 3 हट के उधर चला जाएगा, 0 से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पूरा टर्म ये हमारा 0 हो जाएगा। जब 0 हो गया, 0 हो गया। अब ये इक्वेशन और ये इक्वेशन मैच करो, ये इक्वेशन इक्वेशन से मैच करके हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर 2u की वैल्यू क्या है -2 है, यहाँ पर इसकी इसके साथ इसके इसके साथ कंपेयर करना है, तब जा करके हमारा रेडियस और सेंटर निकलता है। रेडियस सेंटर अच्छे से समझ लीजिए, बाद में जितने भी क्वेश्चन आने वाले हैं ना, मैं रेडियस सेंटर के कराने नहीं वाली हूँ कि सेंटर निकाल के बताऊँ फिर मैं आप लोगों को रेडियस निकाल के बताऊँ, ये आप लोगों को एक बार में समझ में आना ज़रूरी है, ठीक। तो उसमें देखते हैं, पहले सेंटर निकाल देती हूँ, डायरेक्ट नहीं कराती हूँ, इसमें एक ही बार करा दे रही हूँ, ठीक। तो ये हो जाएगा 2u is equal to -2, तो u की वैल्यू क्या हो जाएगा, u की वैल्यू हो जाएगा -1, ठीक। 2 डिवाइडेड बाई 2 हो जाएगा -1 हो जाएगा। और ये 2v is equal to -3 है, तो v की वैल्यू -3/2 हो जाएगी। 2w is equal to 4 है, तो w की वैल्यू 4/2 कितनी हो जाएगी, 2 हो जाएगी। तो ये हमारे पास निकल के आ गया है सेंटर। क्या क्या है इसमें देखिए, u, v और w centre निकल के आ गया है। तो इसमें लिखते हैं आगे, सेंटर ऑफ sphere हमने क्या पढ़ा था, -u -v -w, मतलब अल्फा बीटा गामा के फॉर्म में माइनस माइनस पढ़ा था, तो ये भी माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक। तो हमने देखा तो u की वैल्यू कितनी आई थी, -1 आई थी, u की वैल्यू आई है -1 और माइनस बाहर में लगा हुआ है, ठीक। और v की वैल्यू कितनी आई थी, -3/2 आई है, तो ये -3/2 और बाहर का माइनस लगा हुआ है। और w की वैल्यू आई थी 2 और बाहर माइनस लगा हुआ है। इसको सॉल्व करेंगे, ये प्लस का 1 हो जाएगा, ये प्लस का 3/2 हो जाएगा और ये -2 हो जाएगा। तो यही हो गया हमारा सेंटर ऑफ the sphere. अब इसका रेडियस भी इसमें बोला गया है निकालने के लिए, तो रेडियस देखते हैं कैसे निकालते हैं। रेडियस जिसे हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं वो होता था, क्या होता था, u का स्क्वायर प्लस v का स्क्वायर प्लस w का स्क्वायर माइनस d। एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता देती हूँ, आप लोगों को सच में वीडियो अच्छा लगता है, समझ में आता है, कुछ हेल्प मिलती है, तो आप लोग कमेंट ज़रूर किया करिए और एक लाइक ज़रूर कर दिया करिए, ताकि मुझे भी तो पता चले आप लोगों को समझ में आता है। मैं इतनी मेहनत करती हूँ आप लोगों के लिए, अगर आप लोगों को समझ में ही नहीं आएगा तो कोई फ़ायदा है क्या? कोई फ़ायदा नहीं है। आप लोगों को समझ में आना चाहिए, आप लोग भी अच्छा स्कोर करें, मैथमेटिक्स में हो चाहे किसी भी सब्जेक्ट में हो।
आप लोगों को समझ में आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करिए और ज़्यादा से ज़्यादा उन बच्चों तक भी शेयर कर दीजिए जिनका एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ है, परेशान है। कहीं मैथ्स, ज़्यादातर मैथ्स में मैंने देखा है कि बहुत टीचर्स पूरा पूरा नहीं पढ़ाते हैं, थोड़ा ही थोड़ा पढ़ा देते हैं और पूरे कॉन्सेप्ट नहीं बताते, क्वेश्चंस नहीं कराते हैं इतने जितने मैं आप लोगों को क्वेश्चन भी बताती हूँ, इसमें आप लोगों को सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करती हूँ। तो आप थोड़ा सा सपोर्ट तो कीजिए ना मुझे, वीडियो को लाइक कर दिया करिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर कर दिया करिए। और नए हैं तो सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन होता है उसको ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मेरी कोई न्यू वीडियो आती है, मंडे टू फ्राइडे वीडियो आती है, शाम को 6 बजे आती है, तो आप उस टाइम पे एक्टिव रहेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा और जल्दी से जल्दी आप लोग देख लेंगे। ठीक, अब इसमें रख के इसको सॉल्व करते हैं। ये 3/2 है, ठीक, ये हो जाएगा 3/2 का होल स्क्वायर प्लस -2 का होल स्क्वायर, और इसमें d की वैल्यू देखिए कितनी है। ये हमारे पास गिवन इक्वेशन थी, यहाँ पर d की जो वैल्यू है +22 है, तो इसमें d की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का साइन, d की वैल्यू 22, ठीक, ये हो जाएगा। अब इसको बस कुछ और नहीं करना है, सॉल्व करना है। ये 1 का स्क्वायर 1 हो जाएगा, ये 9/4 हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा, -22 हो जाएगा। इसका LCM लेंगे, 4 आएगा, 1 4 ज़ा 4, 9 प्लस 1 4 ज़ा 4, 4 ज़ा 16, और LCM लेके बस इसको सॉल्व करना है। 1 4 ज़ा 88 आ जाएगा, ये सॉल्व करेंगे, -59 आ जाएगा और 4 डिवाइड में। अब देखिए 4 जो है ये रूट से बाहर निकाला जा सकता है क्योंकि 2 का स्क्वायर होता है 4, और 59 नहीं निकाला जा सकता है, तो ये अंडर रूट में माइनस का 59 एज it is रह जाएगा और ये 2 हो जाएगा, तो ये आंसर हो गया। ठीक, क्वेश्चन नंबर 3 भी कंप्लीट हो गया। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। 2013-15 में पूछा गया है का sphere ऑफ रेडियस के। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो इस बार भी शायद पूछा जा सकता है कि एक sphere है जिसका रेडियस है के और पासेस थ्रू the origin, वो ओरिजिन से पास हो रहा है, and meet the axis at A B C, prove that the centroid of the triangle ABC lie on the sphere. ये दिया गया है। देखिए हम यहीं पर समझा देते हैं। हमारे पास ये sphere दिया गया है जो कि, चलो ठीक है बता देती हूँ। ये हमारे पास सबसे पहले एक्सिस बना लेंगे, X axis, Y axis, Z axis. एक sphere जो कि उसके ओरिजिन से पास आउट हो रहा है। A sphere of radius के, एक sphere है जिसका रेडियस के है, मान लो sphere का रेडियस के है और जो पास हो रहा है ओरिजिन से, ओरिजिन से ये पास हो रहा है। Meet the axis at A B C, मतलब ये एक्सिस पे कट कर रहा है, तो ये पॉइंट ए हो गया, ये पॉइंट बी हो गया और ये पॉइंट सी हो गया, ठीक। Then prove that the centroid of the triangle, ये हमारा ट्राइंगल बन गया, ABC triangle बन गया, ठीक। तो सेंट्रॉइड क्या होता है, ये ट्राइंगल जब तीनों एक पॉइंट पे मीट करते हैं, मतलब ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट जो ये होता है, इसी को कहते हैं centroid of the triangle. Lie करता है इसी sphere के अंदर लाई करता है, तो इसको हमें प्रूफ करना है, तो इसका देखते हैं। तो आंसर नंबर 5 डालेंगे, आगे देखते हैं। आंसर नंबर 5 हमारे पास क्या था, इक्वेशन ऑफ sphere क्या हम निकालेंगे, इक्वेशन ऑफ, पहले मैं आप लोगों को डायग्राम बना देती हूँ। ये x है, y, ये y axis है और ये z axis है, ठीक। ये जो है a है, ये b है, ये c है। इसका जो सेंट्रॉइड होना चाहिए, लाई करना चाहिए किसी एक पॉइंट पे। ये ध्यान रखिए ओरिजिन पे ज़रूरी नहीं है, जब ओरिजिन पे लाई करेगा तो 0, 0 हो जाएगा ना, ये अल्फ़ा बीटा गामा सब 0 हो जाएगा, लेकिन ये अलग पॉइंट पे है तो उसी के हिसाब से हमें निकालना है। तो हमारा जो इक्वेशन बनेगा sphere का वो क्या बनेगा, इक्वेशन ऑफ sphere जो होता है x square plus y square plus z square. यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर कोई एक्सिस पे है तो ये हो जाएगा माइनस ए एक्स और बी एक्सिस पे है minus b y minus c z is equal to 0। ये इक्वेशन नंबर 1 मान लेंगे, ठीक। अब इसका रेडियस निकालते हैं। रेडियस होता है आर जो होता है अंडर रूट you का स्क्वायर we का स्क्वायर प्लस डब्ल्यू का स्क्वायर माइनस डी, इतना ही होता है, ठीक। तो हम जब अंडर रूट यहाँ से हटाएंगे तो ये हो जाएगा आर का स्क्वायर, ये हो जाएगा यू का स्क्वायर we का स्क्वायर डब्ल्यू का square minus d. Equation number second मान लेते हैं इसको। और हमारे पास गिवन क्या है, गिवन था हमारा जो रेडियस है वो के के इक्वल है, ठीक। इसमें दिया गया है ना रेडियस हमारा के है, तो ये हो जाएगा रेडियस गिवन that radius जो है के के इक्वल है। तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 1 को हम इसको कंपेयर करेंगे जनरल इक्वेशन से, ठीक। जनरल इक्वेशन से कंपेयर करके पहले हमें सेंटर और रेडियस निकालना है, ठीक। तो लिखेंगे Compare equation number first from general form, जो कि x square plus y square plus z square plus 2ux plus 2vy plus 2wz plus d is equal to 0 दिया गया है। ठीक, जब इसको हम कंपेयर करेंगे 2ux को माइनस ax से, फिर इसका इसके साथ, इसका इसके साथ कंपेयर करेंगे तो ये आ जाएगा 2u is equal to minus a, u की वैल्यू माइनस a by 2 आ जाएगा, 2v is equal to minus b होता है और v is equal to minus b by 2 हो जाएगा, 2w is equal to minus c होता है, w is equal to minus c by 2 हो जाएगा। ठीक, और एक चीज़ और इसमें d भी चाहिए होगा ना, यहाँ पर देखिए कोई कांस्टेंट टर्म है d नहीं है, तो हम क्या लिखेंगे d is equal to 0। और हमने देखा था यहाँ से देखिए कि r जो है k के मतलब रेडियस जो है k के जगह दिया गया है, तो यहाँ पर इक्वेशन नंबर 2 में रेडियस की जगह k put कर देंगे। ठीक, तो ये हो जाएगा k का square is equal to u square plus v square, तो लिखेंगे k का स्क्वायर is equal to u का स्क्वायर प्लस we का स्क्वायर प्लस w का स्क्वायर माइनस d। कहाँ से आया, फ्रॉम इक्वेशन नंबर 2 से ये हम लिख सकते हैं। तो अब जहाँ जहाँ पर u v w d है ये सब वैल्यू पुट कर देंगे, तो ये आ जाएगा k का square is equal to minus a by 2 का whole square plus minus b by 2 का whole square plus minus c by 2 का होल स्क्वायर माइनस 0, d की वैल्यू 0 है। ठीक, तो इसको सॉल्व करेंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा हमारे पास a square plus b square plus c square is equal to 4k square। इसको इक्वेशन नंबर 3 मान लेते हैं। अब इसमें बोला गया था कि जो ट्रायंगल है, जो ABC है, इसका जो सेंट्रॉइड है sphere में लाई करना चाहिए। तो इसका सबसे पहले हम सेंट्रॉइड फॉर्मूला से इसका सेंटर निकाल लेते हैं। Now alpha beta gamma is the center of centroid of the triangle ABC। तो हम ये सेंट्रॉइड की प्रॉपर्टी से कह सकते हैं, जो अल्फ़ा होता है वो a by 3 हो जाएगा और जो बीटा होता है वो b by 3 हो जाएगा और gamma is equal to c by 3 हो जाएगा। किससे कह सकते हैं, बाई सेंट्रॉइड जो होता है 3 होता है, तीनों मतलब एक्सिस से बन रहा है ना, इसीलिए 3 से डिवाइड करते हैं।
अब यहाँ से ए की वैल्यू -3 अल्फ़ा हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर दिया है, बी की वैल्यू 3 बीटा हो जाएगा और सी की वैल्यू 3 गामा हो जाएगा। अब जो ये है इक्वेशन ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू इक्वेशन नंबर 3 में पुट कर देंगे। जब पुट कर देंगे तो हमारे पास इक्वेशन बनेगी, लिखेंगे पुट इन इक्वेशन नंबर 3 में पुट कर देंगे, 3 अल्फ़ा का होल स्क्वायर प्लस 3 बीटा का होल स्क्वायर प्लस 3 गामा का whole square is equal to 4 के स्क्वायर। बस इसको सॉल्व कर लें, 9 alpha square 9 beta square 9 gamma square is equal to 4 के स्क्वायर। 9 कॉमन ले लेंगे, alpha square beta square gamma square is equal to 4 के स्क्वायर। यही तो हमें प्रूफ करना था ना, ये प्रूफ भी हो गया। ये देखिए हमें यही तो प्रूफ करना था, प्रूफ करना है कि जो हमारा सेंट्रॉइड है इस sphere के अलोंग लाई करता है, मतलब sphere के उसके ऊपर लाई करता है। तो यही हो गया हमारा प्रूफ भी हो गया। ठीक, क्वेश्चन नंबर 5 भी हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, two sphere of radius r1 and r2 cut orthogonally prove that the radius of the common circle is इतना। कॉमन सर्कल का रेडियस देखिए इसमें कह रहा है दो रेडियस जो r1 r2 cut और दो sphere है जिनका रेडियस, मान लो एक sphere है ये और दूसरा sphere है ये, एक का sphere कितना है जिसका रेडियस है r1 और दूसरे sphere का रेडियस कितना है r2 है। ठीक, तो हमें दो sphere ये जो ऑर्थोगोनली ये कट कर रहे हैं, मान लो यहाँ पॉइंट पे कट कर रहे हैं, पी पॉइंट पे कर रहे हैं, जो यहाँ से ये जो होता है सेंटर 1 होता है, ये सेंटर 2 होता है। ठीक, और ये पी पॉइंट पे कट कर रहे हैं, इसका रेडियस r1 है, इस सेंटर का रेडियस, ये sphere का रेडियस r2 है। ठीक, तो इसमें कॉमन सर्कल का हमें ये रेडियस निकालना है, ये प्रूफ करना है। कॉमन सर्कल तो हमारे पास कितना है, कॉमन सर्कल मतलब ये, इसका हमें निकालना है। तो सबसे पहले हमें इसमें क्या करना पड़ेगा, ये सेंटर 1 है, ये सेंटर 2 है, तो और जो इसके बीच की डिस्टेंस है वो d है। ठीक, तो इसको हम लोग रेडियस निकालने के लिए देखिए आगे सॉल्व करते हैं। डायग्राम मैंने आप लोगों को समझा दिया है। आंसर नंबर 4। ठीक, ये एक sphere है, ये एक sphere है, इसका सेंटर 1 है और इसका सेंटर 2 है, इन दोनों के डिस्टेंस d है। ये डिस्टेंस जो है इसका रेडियस r1 है, इसका रेडियस r2 है, ये एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। ठीक, तो हमें कॉमन सर्कल का जो है रेडियस फाइंड आउट करना है। तो लिखेंगे जो जो मैंने कंसीडर किया वही लिखना है। Let d be the distance between the Centers C1 and C2 of the two given sphere intersecting at a point P। देखो हमने D लिया, be the distance between the centre, ये सेंटर और ये सेंटर के बीच की जो डिस्टेंस है वो हमने D ले लिया। ऑफ the given sphere, जो sphere दिया गया था, intersecting at a point P, ये पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है। तो यहाँ से हम जो डिस्टेंस है इसकी तो लिख सकते हैं डिस्टेंस का square is equal to R1 का स्क्वायर प्लस R2 का स्क्वायर है। इक्वेशन नंबर 1 मान लेते हैं, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, क्लास 12th में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा डिस्टेंस कैसे निकालते हैं। लिखेंगे if R be the radius of the circle, अगर आर जो है सिर्फ आर रेडियस का सर्कल है, then हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर देखिए एक ट्रायंगल सा फॉर्म हो रहा है ना, तो इसका जो एरिया होगा वही और एरिया के इक्वल होगा, ये C, C1 और P के एरिया के इक्वल होगा। तो हम ले सकते हैं if R be the radius of the circle then half into R1 into R2 जो कि इक्वल होगा half into radius into D के, और डी के जो कि हमारा ये कहलाता है area of triangle C1 C2 और P कहलाता है। ठीक, तो अगर आर रेडियस होगा सर्कल का तो half into R1 into R2 में कह सकते हैं half into R into D होगा। सॉरी, एरिया ऑफ ट्राइंगल जो कि C1 C2 और P है, C1 C2 और P है, इसका हमें निकालना है। ठीक, तो इसमें लिखेंगे यहाँ से D की वैल्यू निकाल लेते हैं, R1 R2 divided by R is equal to D की वैल्यू निकालें। अब ये जो D की वैल्यू है इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट करके जो रेडियस है कॉमन sphere का सॉल्व हो जाएगा। तो लिखेंगे put in equation number first, equation number first में पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा R1 का स्क्वायर R2 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई are का square is equal to R1 का स्क्वायर प्लस R2 का स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे आगे तो आएगा हमारे पास ये R1 का स्क्वायर और ये R2 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई R1 का स्क्वायर प्लस R2 का स्क्वायर। इसको नीचे ले लिया, इसको आगे कर दिया, तो जब यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो ये आ जाएगा, ये R1 और ये R2 हो जाएगा और यहाँ पर नीचे हो जाएगा R1 का स्क्वायर प्लस R2 का स्क्वायर, ये स्क्वायर हो जाएगा और ये हटेगा तो यहाँ पर अंडर रूट लग जाएगा, ऊपर से स्क्वायर वाला हट गया और नीचे क्या करेंगे अंडर रूट लग जाएगा। तो यही तो हमें प्रूफ करना था कि radius of the common circle जो है R1 R2 divided by under root में R1 का स्क्वायर प्लस R2 का स्क्वायर। तो ये भी हमारा ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। 6 कह रहा है find the equation of the sphere with centre दिए गए टचिंग एट the plane. जब यहाँ पर सेंटर दिया जाए और प्लेन दिया जाए तब कैसे निकालते हैं, इस इक्वेशन निकालना है sphere की। तो देखते हैं इसका ये वाला भी आंसर नंबर 6। ठीक, हमारे पास सेंटर क्या दिया है, सेंटर ऑफ sphere दिया गया 2, 3, -4। हमें इसका पहले रेडियस चाहिए होगा तब जाकर के हम प्लेन के अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं। तो जो रेडियस ऑफ the sphere, अगर देखिए हमारे पास ये हमारे पास sphere है, ठीक, जिसका सेंटर कुछ दिया गया है जो कि इसमें कह रहा है टचिंग the plane, ये प्लेन को टच कर रहा है, कोई एक प्लेन है जिसको ये टच करेगा, ठीक। तो इसमें हमें क्या निकालना पड़ेगा, इसका जो रेडियस होगा, इसकी जो रेडियस होगी वो लेंथ, ये जो रेडियस होगी मान लो कि ये है, ये radius length of the perpendicular from the centre, जो सेंटर पे जो परपेंडिकुलर गिरेगा, वही के इक्वल होगी। तो हमारे पास sphere निकल आया, सेंटर दिया गया है, इसमें लिखेंगे रेडियस ऑफ sphere इक्वल होगी length of perpendicular from the centre on given plane. एक बार और समझा देती हूँ। देखो एक sphere है, ये सेंटर है, ये कोई प्लेन है, इसकी जो रेडियस होगी वो जो परपेंडिकुलर गिरेगा वही के इक्वल होगी। ये जो होती है हम कह सकते हैं ना इसका रेडियस, रेडियस जो लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर है ये है रेडियस और ये है लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर, इसके इक्वल होगी। तो ठीक, तो सबसे पहले हम लोग इसका निकालते कैसे, कैसे हम लोग लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर किसी भी सेंटर से निकालते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास प्लेन क्या है, 2x + 6y - 3z + 15। इसमें क्या करेंगे, जो x, y और z की वैल्यू है उसको रख देंगे। x, y, z क्या है यहाँ पर, x, ये y और ये z, मतलब x की जगह 2 रखेंगे, y की जगह 3 रखेंगे और z की जगह -4 रखेंगे। ठीक, तो ये करेंगे तो लिखेंगे इक्वेशन थी हमारे पास 2x + 6y - 3z + 15 था हमारे पास, और एट किस पॉइंट पे 2 3 -2 3 -4 पे था। तो हम लोग कैसे निकालते हैं इसका, ये तो मैंने अब बता रही हूँ, ठीक। अब हम लोग length of perpendicular from the centre निकालेंगे, तो क्या करेंगे, 2 की जगह पे x रख देंगे, ये x हो गया, ये y हो गया, z हो गया, तो 2 into 2 plus 6 into 3 minus 3 into -4 plus 15। फिर क्या करेंगे, अंडर रूट लगाएंगे और जो इसका x का कोफिशिएंट है, x का कोफिशिएंट यहाँ कितना है, 2 है, तो ये 2 का स्क्वायर कर देंगे। y का कोफिशिएंट कितना है, 6 है, तो प्लस 6 का स्क्वायर कर देंगे। ये 3z है, ठीक, और z का कोफिशिएंट कितना है, -3 है, तो -3 का स्क्वायर कर देंगे। इसी को कहते हैं length of perpendicular from the centre. ध्यान से समझिएगा, जब इसको सॉल्व करेंगे आ जाएगा 4 प्लस 18 प्लस 12 प्लस 15, और ये आ जाएगा अंडर रूट में 4 प्लस 36 प्लस 9 हो जाएगा, ये हो जाएगा 49 हो जाएगा, 36 4, ये हो जाएगा 49, ये भी हो जाएगा, ये 49 हो जाएगा। 49 का जो रूट होता है वो 7 होता है, इसको डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा रेडियस, रेडियस ऑफ sphere, जो कि हम कह सकते हैं length of perpendicular from the centre है, जो कि 7 आ रहा है। अब आगे देखते हैं इसमें क्या करेंगे। अब जब हमारे पास रेडियस निकल आया तो हम रेडियस हमें sphere का ही तो निकालना था। Find the equation of the sphere. अब इक्वेशन निकालना है sphere का, हम जानते हैं इक्वेशन क्या होता है sphere का। Therefore required equation of sphere क्या होता था, x minus alpha का whole square plus y minus beta का whole square plus z minus gamma का whole square is equal to r square होता था। हमारे पास रेडियस निकाला है अल्फा बीटा गामा, जो कि है 2 2 3 -4 है, ठीक है, अल्फा बीटा गामा है और रेडियस कितना निकाला, 7 निकाला है। तो बस इसमें पुट करके वैल्यू सॉल्व कर लेना है। तो ये हो जाएगा x minus 2 का whole square plus y minus 3 का whole square plus z plus 4 का whole square is equal to 7 का स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा x square y square plus z square minus 4x minus 6y plus 8z minus 20 is equal to 0। तो ये हमारा फाइनली आंसर हो गया। तो आंसर नंबर 6 भी हो गया है कंप्लीट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब मैं आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 8 करा देती हूँ। और 8 क्वेश्चन है find the centre and radius of the circle. Circle का सेंटर भी निकालना है, रेडियस निकालना है। In which the sphere, sphere की इक्वेशन दिया गया है, is cut by the plane, जो कि कट हो रहा है एक प्लेन से। ये sphere की इक्वेशन है, ये प्लेन से कट हो रहा है। तो हमें इसका निकालना है। सॉरी, वो स्पॉटलाइट बंद हो गई थी। ठीक, तो इतना समझ में आया। ये हमारे पास sphere दिया गया है, ये हमारे पास प्लेन दिया गया है, हमें सेंटर और रेडियस निकालना है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं देखते हैं। लिखेंगे answer number 8, given equation of sphere. देखिए पहले एक समझा देती हूँ। ये एक sphere है, ठीक, जिसका कुछ सेंटर सी है और ये हमारे पास कोई एक प्लेन है जो कि सी डैश है। यहाँ से जो इसकी ये होगी, इसका और इसका रेडियस ये आर हो जाएगा और ये पॉइंट जो है क्यू है। ठीक, ये ऐसे बनेगा कुछ। ठीक, ये एक sphere है जो कि एक प्लेन पे लाई कर रहा है, तो इसका सेंटर और इसका रेडियस निकालना है। ये सेंटर C1 निकालना है, ठीक, और रेडियस निकालना है। ठीक, तो इसको देखेंगे। Given equation of the sphere क्या दिया गया है, x square plus y square plus z square plus 2x minus 2y minus 4z minus 19 is equal to 0 दिया गया है हमारे पास। ठीक, इक्वेशन नंबर 1 है। ठीक, और क्या दिया गया है, प्लेन की इक्वेशन दी गई है। And given equation of plane, plane की इक्वेशन क्या है, x plus 2y plus 2z plus 7 is equal to 0। ध्यान से देखिएगा इसको, ठीक, इसको ध्यान से देखिएगा। ये हो गया। अब इसका जो सेंटर होगा, मैंने आप लोगों को बता दिया हुआ है कि सेंटर कैसे निकलता है, थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा, लाइट बार बार कट जा रही है तो देखिएगा। एक मिनट रुकिए। अच्छा, अब कुछ दिख रहा होगा आप लोगों को। ठीक, तो ये हमारे पास सेंटर इसका कैसे निकालते थे मैंने आप लोगों को बता चुका है। तो सेंटर हमारा जो होगा वो आएगा -1, 1 और 2। मैं बार बार निकाल के नहीं बताऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा तो आप लोगों को ही प्रॉब्लम होगी। ठीक, और जो रेडियस होगा, रेडियस कैसे निकालते थे, रेडियस भी निकाल लेंगे। तो सेंटर क्या है -1, इसका हो जाता है -1 का स्क्वायर 1 हो जाएगा, फिर 1 का स्क्वायर 1 हो जाएगा, फिर 2 का स्क्वायर 4 हो जाएगा, और माइनस डी होता था, माइनस डी, यहाँ माइनस डी क्या है -19 है, -19 है तो ये +19 हो जाएगा। ठीक, इसको सॉल्व करेंगे, ये √25 आएगा, ये 5 आ जाएगा। हमारे पास रेडियस भी निकल आया, सेंटर भी निकल आया, किसका निकल आया, इसका निकल आया। ठीक, इसका हमने निकाला है, पूरा का नहीं निकाला है। अब इसमें जो होगा इसमें भी वही करेंगे। Now length of perpendicular for centre -1, 1, 2 of sphere to plane, जो कि प्लेन हमारे पास दी गई है इक्वेशन नंबर सेकंड में, उसके अलोंग लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर निकालेंगे, यही तो हमारा कहलाएगा। फिर तो परपेंडिकुलर निकालेंगे, फिर इक्वल कर देंगे, देखेंगे फिर इसका कैसे होता है। दिख रहा है ना आप लोगों को?
देखिए लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर मैंने आप लोगों को बताया है क्या करते थे, ये जो इक्वेशन थी वही पुट करते थे एक्स वाई जेड की जगह पे, ठीक। तो यहाँ पर देखिए इसका कोफिशिएंट कितना है, 1 है, तो मतलब 1 से मल्टीप्लाई होगा और इसका सेंटर कितना है, -1 है, तो ये हो जाएगा -1, ये हो जाएगा +2। ये इक्वेशन है 2y है, y की जगह पे क्या रखना है हमें, 1 रखना है, और z की जगह पे क्या रखना है, 2 रखना है। तो रख के सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा 2 into 1 2 into 2 plus 7, फिर क्या करते थे अंडर रूट कर देते थे और एक्स वाई जेड का कोफिशिएंट का स्क्वायर कर देते थे, 1 का स्क्वायर 2 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर। इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आएगा -1 plus 2 plus 4 plus 7 upon under root 9 आ जाएगा, ये आ जाएगा 12/3, ये हो जाएगा 4 हो जाएगा, ठीक। तो ये हमारे पास निकल आया। और हमारे पास अब रेडियस जो होगा लिखेंगे रिक्वायर्ड रेडियस ऑफ सर्कल, जो कि सी डैश क्यू है, मैंने अभी आप लोगों को बताया, ये हमारा सी डैश क्यू हो जाएगा रेडियस, इसको भी मान सकते हैं इसको भी मान सकते हैं, तो ये हमारा रेडियस हो जाएगा। तो ये हम कैसे निकालते थे, इसका हम लोग स्क्वायर कर देते थे, मतलब सी क्यू का स्क्वायर कर देंगे माइनस सी सी डैश का स्क्वायर कर देंगे, जो मतलब रेडियस का स्क्वायर हमारे परपेंडिकुलर का स्क्वायर, हमारे पास ये आ गया रेडियस, और ये आगे रेडियस कितना आया 5 आया, 5 का स्क्वायर 25 हो जाएगा, और परपेंडिकुलर कितना आया 4 आया, 4 का स्क्वायर 16 हो जाएगा। तो ये सॉल्व करेंगे तो ये आएगा 5 का स्क्वायर 25 और 4 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे अंडर रूट 9 आएगा तो ये 3 हो जाएगा, ठीक। अब हमें क्या निकालना है, ये जो हमारे पास लाइन दी गई है यहाँ से निकाल करके इसका सबसे पहले हमें रेडियस फाइंड आउट करना है ना पूरा उसका, इसके कोऑर्डिनेट का। तो सबसे पहले हम यहाँ से इक्वेशन बनाएंगे लाइन की, फिर इसको सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं, तो इसमें लिखेंगे आगे also equation of line C C dash. इस लाइन की इक्वेशन होती थी x minus x1 और डिवाइडेड बाई 1 होता था, तो ये होता था x। अब यहाँ पर कोऑर्डिनेट क्या दिया गया, सेंटर दिया गया है -1, तो ये -1 हो जाएगा, तो ये +1 हो जाएगा, माइनस माइनस +1 हो जाएगा, ठीक। और इसमें 1 हो जाएगा, इसमें क्या है इसका कोफिशिएंट 1 है ना, तो इसीलिए 1 हो जाएगा इसका। और is equal to y minus y2 कितना है 1 है, तो ये y plus 1 divided by 2 is equal to z minus 2 divided by 2। तो ये हो जाती है लाइन की इक्वेशन। अब हमें सी डैश के कोऑर्डिनेट निकालना है, तो लिखेंगे coordinate of point C dash किस सेंटर पे, -1 2 और 2 सेंटर पे, ये क्या है सेंटर पे निकालना है। तो क्या आ जाएगा, हम लोग इसमें क्या करते थे, इसमें ये -1 है ना, ये -1 में जब C1 का कोऑर्डिनेट निकालते हैं तो ये जो पहला वाला टर्म होता है ये -1 में प्लस are कर देते हैं, और ये दूसरे वाले टर्म में प्लस 2r कर देते हैं, और तीसरे वाले टर्म में क्या करते हैं 2 प्लस 2r कर देते हैं। तो ये हमारा कोऑर्डिनेट निकल आया। तो लिखेंगे आगे इसमें So this point also lie on plane. Equation number 2 में जो प्लेन दिया गया है हमारे पास, ये प्लेन पे ये पॉइंट भी लाई करेगा। तो जहाँ पर x है वहाँ पर 1 प्लस -1 प्लस are कर देंगे, y की जगह पे क्या कर देंगे 1 प्लस 2r कर देंगे, और z की जगह पे 2 प्लस 2r करके इसको सॉल्व करेंगे। तो ये आ जाएगा -1 plus r plus 2, 1 plus 2r plus 2, 2 plus 2r plus 7 is equal to 0। Solve करेंगे -1 plus r plus 2 plus 4r plus 4 plus 4r plus 7 is equal to 0, ये आ जाएगा हमारे पास। इसको सॉल्व करेंगे, कांस्टेंट वाला term 12 plus 9r is equal to 0, तो आर की वैल्यू आ जाएगी -12/9। सॉल्व करेंगे 3 3 जा 9, 3 4 जा 12, तो आ जाएगा -4/3, इसका रेडियस आ गया। तो हमारे पास जब रेडियस में पुट कर देंगे, इसमें कोऑर्डिनेट निकाल रहे थे तो आर की वैल्यू थी -1 plus r, -1 minus -4/3, ठीक। और क्या था 1 प्लस 2r -4/3 और 2 प्लस 2r था -4/3, बस आर की वैल्यू रख दी है और कुछ नहीं करे हैं, ठीक। तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो कोऑर्डिनेट हमारा सी का आएगा -7/3 -5/3 -2/3 आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया है। मैंने आप लोगों को गलत दिखा दिया था, ये वाला नहीं होगा, ये वाला था, क्वेश्चन नंबर 8 था ये, ठीक। ये प्लेन था, मैंने जल्दी जल्दी में गलत दिखा दिया आप लोगों को। इसमें निकालना था centre and radius of the circle in which the sphere जो कट कर रही है प्लेन से, तो ये भी हमारा सेंटर भी निकल आया, रेडियस भी निकल आया। रेडियस तो हमने निकाल दिया ना यहाँ से, तो ये रेडियस भी हमारा पूरा निकल आया और ये हमारा सेंटर भी निकल आया। अब आगे क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। में भी यही करना है हमें, सेंटर और रेडियस निकालना, इसी मेथड से करना है, ठीक। और 9 और 10 यही, इन दोनों में भी यही करना है। तो ये दोनों क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व कीजिएगा। मैं एक काम करूँगी, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, कहा था कि मैं आप लोगों को इसका स्क्रीनशॉट दे दूँगी, मतलब आप लोगों को क्वेश्चन पहले आप लोग खुद से सॉल्व करिएगा, नहीं समझ में आता है मैं वीडियो के लास्ट में इसका सॉल्यूशन भी अटैच कर दूँगी, तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक। और एक चीज़ और बाद में बता देती हूँ, ये सारे क्वेश्चंस हो गए ना आप लोगों को, तो आप लोग क्या करिए, अब ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए क्वेश्चंस। अब आप लोगों के पास टाइम बहुत ही ज़्यादा कम है, मैं हो सकेगा तो मैं जल्दी से जल्दी और भी चैप्टर्स की बना दूंगी। sphere कराई दिया है, एक दिन आएगा तो कोन और सिलेंडर भी करा दूंगी। तो अब आप लोग क्या करिए, अपने देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखिए, अपनी यूनिवर्सिटी के पेपर सॉल्व करिए, ज़्यादा से ज़्यादा वही सॉल्व करिए, क्योंकि यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग अलग अलग होता है तो वही आता ही है। तो अब मैं आप लोगों को अगली वीडियो में मिलूँगी जिसमें मैं आप लोगों को और भी क्वेश्चंस कराऊंगी। और एक चीज़ और, सच में आप लोगों को मेरी मेहनत पसंद में आती है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए और एक प्यारा सा कॉमेंट भी कर दिया करिए, ताकि मुझे समझ में आया कि हाँ आप लोगों को समझ में आ रहा है, ठीक। और बाकी और भी कोई चीज़ चाहिए होगा तो आप वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं आप लोगों को उस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बना दूंगी, ठीक। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वीडियो सच में दिल से अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा उन बच्चों तक भी पहुँचा दीजिए जिनका एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ है। और एक चीज़ और मैं बता देती हूँ आप लोगों को, मैंने आप लोगों को पूरा अरेंज करके दे दिया। bsc second semester maths का अलग है, फिजिक्स का भी मैं पढ़ाती हूँ, केमिस्ट्री का भी मैं पढ़ाती हूँ, तो सब कुछ अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। साथ ही साथ एग्ज़ाम टिप्स और ट्रिक्स की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप देख सकते हैं कि कैसे टिप्स और ट्रिक्स को भी फॉलो करके आप लोग एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो बस मैं आप लोगों को इतना ही कहूँगी, सारे unit के मैं आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी प्रोवाइड करती हूँ, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी यूनिवर्सिटी के पेपर्स को सॉल्व करिए, प्रीवियस ईयर पेपर्स को सॉल्व करिए, जितना हो सके पेपर्स को देखिएगा और देखिएगा कि कितने ज़्यादा कॉन्सेप्ट यूज़ होने वाले हैं। मैं आप लोगों को वही सारे कॉन्सेप्ट पढ़ाती हूँ जो आप लोगों को एग्ज़ाम में आने ही हैं। ये सारे बेसिक कॉन्सेप्ट थे, sphere वगैरह वाले जो है ना, इससे क्वेश्चन बनते हैं और ज़्यादातर क्वेश्चन पता है कहाँ से बनते हैं? अभी मैंने आप लोगों को बताया कि जो इक्वेशन ऑफ the sphere निकालने से उसका जो सेंटर और रेडियस, अगर ये दोनों दिया होगा तो इक्वेशन निकालने को बनेगा, और जनरल फॉर्म अगर कोई इक्वेशन दिया रहेगा उसका हमें जनरल फॉर्म निकालना है, मतलब जनरल फॉर्म दिया हुआ है तो उससे हमें रेडियस और सेंटर निकालने का। ये दो टॉपिक जो ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसको आप लोगों को छोड़ना ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि ये क्वेश्चन अलग अलग तरीके से दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा। कभी sphere दे दिया, उसका इक्वेशन दे दिया और उसका सेंटर निकालने को पूछ लिया, रेडियस निकालने को पूछ लिया। तो मैं जानती हूँ आप लोग मेहनत कर ही रहे होंगे, तो नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। मुझे बस और कुछ नहीं चाहिए, आप लोगों का सपोर्ट ही चाहिए। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। अगली वीडियो में आप लोगों को कोन एंड सिलेंडर कराने वाली हूँ, तो अपनी अगली वीडियो के लिए तैयार हो जाइएगा। और बाकी तो मैं आप लोगों को ये सारे unit करा ही चुकी हूँ, आगे भी करा दूँगी। तो good bye and stay safe.